वन लगाई, इससे सबके बारे में बात होती है। ये वन का मतलब होता है बेटा, कैसे यूज़ करते हैं वो देखिए। जैसे मुझे एक सेंटेंस लिखना है, एक इंसान को अपने बड़ों का सम्मान करना चाहिए। अब इस एक इंसान में मैं भी, आप भी, हम भी सब आ गए। तो मैंने क्या करा सर, आई you we दे तो नहीं लिया, मैंने उठा के वन ले लिया। कुछ काम ऐसे लगते हैं हमें करने ही चाहिए, तो जो काम होना ही चाहिए वहाँ पे क्या लगता है, मस्ट। तो बोले वन। सर सम्मान करना क्या होता है, रिस्पेक्ट। और देखिए मैंने यहाँ पे क्या लिखा, हिज एल्डर्स. अब पहले यहाँ पे फील करिए आप। अब मैं हूँ आए और कुछ भी मेरा है तो माए। ये पेपर का क्वेश्चन है सर, बहुत सॉलिड क्वेश्चन पढ़ा रहा हूँ। स्पीकिंग में भी गलती करते, राइटिंग में भी, और एग्जाम में तो आता ही आता है। मैं आए और मेरा माए, आप यू और आपकी कोई चीज है तो योर, वो ही और ही की कोई चीज है तो हिज, और शी की कोई चीज है तो हर। इस सेंटेंस में जब मैंने वन पढ़ा तो मुझे लगा मैं हर किसी के बारे में बात कर रहा हूँ, पर जब मैंने हिज पढ़ा तो पता चला मैं तो ही की बात कर रहा हूँ। पर यहाँ तो हमने कहीं ही की बात की नहीं थी, या तुम बात सबकी कर रहे थे। तो आज से याद रखना सर, जब आप वन की मदद से सबके बारे में बात करते हैं तो ये हिज, माय, योर, ये वर्ड नहीं आते सर। क्यों? क्योंकि माय तो आई के लिए आएगा सर, हिज ही के लिए आएगा, और उसमें तो सब है, वन में तो सब है। तो फिर क्या करें, जैसे आई की चीज मेरी माय, ऐसे वन की कोई चीज है तो उसे बोलते हैं वंस। तो बेटा one must respect one's elders, ये सेंटेंस बिल्कुल ठीक होगा। इसे कहते हैं कंसेप्ट बेटा जी, एवरीबॉडी। तो यहाँ सेंटेंस में देखिए, one must respect one's elders कहना चाहिए, ना कि his elders, my elders, your elder, ना ना ना, सबके बारे में बात है, वंस आएगा, O N E apostrophe S. Sir दो वर्ड मैंने आपको बोले, एक वन और एक वंस। हर किसी के बारे में, हाँ वन, और उसकी कोई चीज है तो वंस।